नमस्कार, स्वागत है आपका Capital TV में। दिल्ली में आस्था के महापर्व छठ के दौरान kejriwal की लापरवाही की बड़ी तस्वीर सामने आई और ये तस्वीर है जहरीली यमुना की। यमुना नदी में झाग बनकर इन दिनों तेजी से जहर बह रहा है और kejriwal छठ मनाने वाले लोगों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। जहरीली यमुना की तस्वीर देखकर आप भी दंग रह जाएंगे। इस रिपोर्ट में देखिए।
ये तस्वीर दिल्ली की जहरीली यमुना की है। यमुना के पानी में सफेद जहर खुले तौर पर बह रहा है, जो छठ मनाने वाले लोगों के लिए बेहद खतरनाक है। नदियों के तट पर मनाया जाने वाला छठ का त्योहार जितना पवित्र है, उतनी ही दूषित दिल्ली में बहने वाली यमुना हो रही है। एक तरफ दिल्ली वालों पर जहरीली हवा की मार है, तो दूसरी तरफ यमुना के पानी में झाग बनकर जहर बह रहा है। ये जहरीले झाग छठ मनाने वाले लोगों के लिए जानलेवा साबित हो सकते हैं। लेकिन दिल्ली के सी एम kejriwal को ना तो लोगों की चिंता है और ना ही दूषित नदियों की सफाई की। वो तो दिल्ली को बेहाल छोड़ गोवा का ट्रिप मना रहे हैं। यमुना की दयनीय स्थिति देखकर हर कोई दंग है। इसलिए kejriwal तो नहीं, हम ही आपसे यही विनती करेंगे कि गलती से छठ यमुना के तट पर ना मनाएं, क्योंकि ये आपकी और आपके परिवार की सेहत के लिए खतरनाक हो सकता है। वैसे तो kejriwal ने दिल्ली के सिर्फ यमुना तट पर छठ मनाने से रोक लगा दी है, लेकिन लोगों को इसके पीछे की वजह नहीं बताई, जिसकी वजह से कुछ लोगों ने तो छठ के पहले दिन नहाए खाए की शुरुआत में आस्था के लिए यमुना के गंदे पानी में ही डुबकी लगाई। हैरानी की बात तो ये है कि kejriwal प्रशासन और डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का कोई भी कर्मचारी छठ मनाने वाले लोगों को इस जहर में डुबकी न लगाने से रोक नहीं पाया। kejriwal ने तो बस ऐलान के साथ लोगों को राम भरोसे छोड़ दिया। छठ मना रही कुछ महिलाओं की ये तस्वीरें गौर से देखिए।
आस्था और श्रद्धा की तो ये डुबकी लगा रही हैं, लेकिन ये लोग इस बात से अनजान हैं कि यमुना में बह रहे ये जहरीले झाग हैं जो आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। वायु प्रदूषण के साथ अब जल प्रदूषण भी तेजी से फैल गया है, जिससे दिल्ली वासियों की दिक्कतें और बढ़ गई हैं। यमुना के पानी में अमोनिया का स्तर काफी बढ़ गया है। माना जा रहा है कि फैक्ट्रियों, रंगाई उद्योगों, धोबी घाटों और घरों में इस्तेमाल होने वाले डिजास्टर के कारण अपशिष्ट जल में फॉस्फेट की मात्रा अधिक हो जाती है, जो यमुना में जहरीले झाग के बनने का कारण है। विशेषज्ञों के मुताबिक यमुना नदी में बनने वाले जहरीले सफेद झाग की वजह से बीमारियों के फैलने का खतरा बढ़ जाता है। इससे सबसे ज्यादा खतरा ऐसे लोगों को होता है जो यमुना के पानी का इस्तेमाल नहाने के लिए करते हैं। तो इसी बीच छठ की भी शुरुआत हो गई है। ऐसे में अभी तो छठ पर यमुना तट पर कम लोग पहुंचे हैं, लेकिन आने वाले दो दिन छठ पर्व मनाने वालों के लिए बेहद खास हैं और इस पर नदी में डुबकी भी लगाई जाती है। लेकिन ये लोग एक बात ध्यान रख लें कि यमुना से दूर रहें, क्योंकि यमुना का पानी जहरीला है। केजरीवाल जी, आपको नदियों की सफाई की नहीं तो इन लोगों की जान की परवाह जरूर होनी चाहिए। वहीं बीजेपी नेता मनोज तिवारी ने केजरीवाल पर तंज कसते हुए कहा है कि उन्हें दिल्ली की परवाह नहीं है, इसलिए यमुना गंदी हो रही है और केजरीवाल अनदेखी कर लोगों के साथ खिलवाड़ कर इधर उधर घूम रहे हैं।
दिल्ली की यमुना में बह रहे जहरीले झागों की वजह से लोगों में काफी गुस्सा है। वहीं छठ मनाने वाले लोगों ने जमकर केजरीवाल का विरोध किया है, क्योंकि लोग जहरीले पानी में डुबकी लगा रहे हैं। केजरीवाल नदी की सफाई करवाने की बजाय गोवा में छुट्टियां मना रहे हैं। वहीं बीजेपी नेता मनोज तिवारी ने भी केजरीवाल पर दिल्ली के साथ खिलवाड़ करने का आरोप लगाया है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बने रहिए Capital TV के साथ। जय हिंद।